Hello students, welcome back to our channel explore with Vishwajeet. तो आज हम लोग देखने वाले हैं कि ICAR के द्वारा टेन ऑफ अक्टूबर को, यानी कि कल के दिन हमारा rank card को उन्होंने रिलीज कर दिया है। मतलब rank card आ गया तो इसके आगे की प्रोसेस क्या है, कैसे होने वाली ये चीज़ें, फिर कौन-कौन से कॉलेजेस है, कितनी सीट्स है, सीट मैट्रिक्स के बारे में देखेंगे। फिर आपको जो टेन थाउजेंड फीस है, फिर कई नए रूल भी बने हुए हैं कि आपकी जो सीट एक्सेप्टेंस फी है उसका रिफंड का क्या मामला है, ये सब चीज़ें हम लोग इसमें देखेंगे। क्योंकि ICAR Counseling का कैसा है कि उन्होंने अभी rank card तो रिलीज कर दिए, लेकिन शेड्यूल वगैरह के बारे में उतना ज़्यादा कुछ डिस्कस नहीं किया है। आपको ये भी नहीं बताया कि ऑनलाइन काउंसलिंग ब्रोशर भी इन्होंने रिलीज किया है। तो इस ब्रोशर को आप डाउनलोड कर सकते हैं इनकी वेबसाइट से। वेबसाइट में जहाँ पर हम लोग का लॉगिन का है उसके नीचे ही दो टाइप, दो ब्रोशर है। एक ब्रोशर क्या है, ICAR एग्जाम ब्रोशर, मतलब इंफॉर्मेशन बुलेटिन बोलते हैं जिसको, इंफॉर्मेशन बुलेटिन। तो एक, एक वो है और एक जो है वो क्या है, ICAR Counseling ब्रोशर, जो कि ये लिखा हुआ है। तो दो टैब मिलेंगे, उसके अंदर से आप यूजी, यूजी का ले सकते हो। तो ये हमारा ICAR का मेन वो है और इसमें ये चीज़ें एक्सप्लेन की गई है। हर बार की तरह इनका जो ब्रोशर है वो मैक्सिमम थर्टी फाइव पेजेस का ही रहता है हर बार, तो इस बार का भी थर्टी थ्री पेजेस का है, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं कि इन लोग ने बताया है कि कौन सी इन्फॉर्मेशन, ये सब चीज़ें जान दो अपने को। जो सबसे इम्पोर्टेंट है ये है हमारा क्या, शेड्यूल। तो इसमें माइनर चेंजेस होते हैं, लेकिन ऐसा कोई बड़ा चेंजेस तो होगा नहीं। तो जैसे कि जानते हैं कि एनटीए ने हमारा रिजल्ट फिफ्टींथ ऑफ जुलाई को कर दिया था, ठीक है। इस वीडियो में हम लोग हर, हर चीज़ों को ब्रीफ से देखेंगे और फिर इसी के बाद इन्हीं चीज़ों को मैं थोड़ा एक्सपैंड करके आपको बताऊंगा कि क्या-क्या चीज़ें होंगी, क्या-क्या रूल्स है, कैसे-कैसे आगे बढ़ेंगे हम लोग, ये सब चीज़ें देखेंगे। तो उसके बाद हम लोग rank card को दस अक्टूबर को डाउनलोड कर सकते हैं, ये देख लिया। अब देखिए मैक्सिमम मैं बता रहा हूँ, इन इसके बीच में अभी हम लोग पचासी डेज, मतलब एनटीए को काउंसलिंग चालू करने में पचासी डेज लग गए, मतलब रिजल्ट अनाउंस होने के बाद। तो अब चॉइस मतलब rank card, rank card चालू हो गया है, तो rank card हमको मिल चुका है, काउंसलिंग शेड्यूल भी कल मिल चुका है, मतलब दस अक्टूबर को हम लोग को ये सब चीज़ें मिल चुकी है। अब सीट मैट्रिक्स और Choice filling अब चालू हो चुकी है। सीट मैट्रिक्स भी इसी, इसी शेड्यूल के, मतलब इसी ब्रोशर के अंदर सबसे लास्ट वाले पेज में। तो इसका Choice filling की जो लास्ट डेट है वो है फिफ्टीन, मतलब फिफ्टीन अक्टूबर को हमको Choice filling खत्म करनी है, ठीक है। फिर यहाँ पर सिर्फ वन फर्स्ट राउंड, मतलब फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग कब चालू होने वाली, सिक्सटीन से, मतलब जैसे ही आपका फिफ्टीन को Choice filling शाम को बंद हो जाएगा, शाम को भी नहीं, रा, रात को बारह बजे बंद होगा, मतलब इलेवन फिफ्टी नाइन पी एम को, और दूसरे दिन पाँच पी एम के बाद से आपकी अलॉटमेंट चालू हो जाएगी। फिर आपको ऑनलाइन डॉक्यूमेंट एटीन से चालू करनी है, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर आपको रिसबमिशन करना है। फिर मतलब क्या होगा पता है आपको, जैसे ही आपको प्रोविजनल एडमिशन लेटर मिलेगा ICAR की तरफ से, तो आपको अपनी डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है। अपलोड करने के बाद आपको 18 तारीख तक ऑनलाइन डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद यहाँ पर यूनिवर्सिटी वेरिफिकेशन करेगी और आपके डॉक्यूमेंट्स के बारे में रिमार्क्स देगी। उस रिमार्क्स के हिसाब से आपको री अपलोड करनी पड़ती है कई डॉक्यूमेंट, क्योंकि कई डॉक्यूमेंट्स में फॉल्ट्स होते हैं, कई कई चीज़ें रहती है, उसको रेक्टिफाई करना पड़ता है। फिर उसके बाद उसको आपको रीसबमिशन करना पड़ता है डॉक्यूमेंट्स को। फिर रीसबमिशन नंतर फिर से वेरिफिकेशन होगा। वेरिफिकेशन होने के बाद सीट एक्सेप्टेंस फी है जो कि रहती है हमारी दस हजार रुपये। सीट एक्सेप्टेंस फी कुछ नहीं है, बस आप जो भी फीस पे करने वाले हो यूनिवर्सिटी को, क्योंकि ICAR में कभी भी याद रखना, ICAR का, ICAR का रूल क्या है कि कभी भी ICAR में ना आपको कोई कॉलेज अलॉट नहीं होता है, कॉलेज अलॉट नहीं होता है, हमेशा आपको यूनिवर्सिटी अलॉट होती है। मान लो आप अगर कोई यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हो, यूनिवर्सिटी के कॉलेजेस अलग-अलग जगह पे भी हो सकते हैं। मान लो अगर आप महाराष्ट्र में पढ़ रहे हो तो नागपुर में यूनिवर्सिटी है तो आपका कॉलेज मुंबई में भी हो सकता है। ऐसी कोई गारंटी नहीं कि आपको नागपुर लगा तो नागपुर ही मिलेगा। तो यूनिवर्सिटी देना इनका काम है। तो यूनिवर्सिटी को अगर आपको वो करना है तो उसको आपको ICAR को ten thousand rupees seat acceptance बोल के भरना पड़ेगा। जो भी फीस होगी आपकी, वहाँ की जितनी भी टोटल फीस होगी, जब वहाँ पर आप ऑफलाइन रिपोर्टिंग करोगे, मतलब अभी तो ये ऑनलाइन काउंसलिंग है तो ऑनलाइन रिपोर्टिंग होगी, तो ऑफलाइन रिपोर्टिंग की डेट उन लोग खुद बताएंगे यूनिवर्सिटी वाले जहाँ पर आपका एडमिशन होने वाला है। तो फीस जो है हमारी, जो टोटल फीस में से आपकी, मतलब मान लो अगर एफ फीस है तो दस हज़ार माइनस करके आपको वहाँ पर पे करनी पड़ती है, ठीक है। और आपको एप्लिक, और ये फीस क्या है, रिफंडेबल है नॉन रिफंडेबल, किस केस में है, ये सब हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है। और इसके बाद सेकेंड राउंड का भी है, सेकेंड राउंड तीस अक्टूबर से चालू होने वाला है और नौ नवंबर तक खत्म होने वाला है। फिर तीसरा राउंड भी सेम तरीके से थर्टीन नवंबर से चालू होगा, बीस अक्टूबर, बीस नवंबर को खत्म होगा। फिर चौथा राउंड भी है इस बार, फिर मॉपअप राउंड है, और मॉपअप राउंड के बाद आपकी जो भी सीट्स वेकेंट रहेंगी, जितनी भी सीट्स वेकेंट रहेंगी वो सब सीट्स को हमको, अ, उन, उन यूनिवर्सिटीज को अलॉट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो हम लोग आगे देखते हैं, ये, ये पेज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट क्या बोलते हैं पता है, जो भी कैंडिडेट्स को मार्क्स जीरो या नेगेटिव मार्क्स में है, ये ए आई यू जी इन लोग ने पहले से इसको गलत लिखा है, यहाँ पर क्या लिखना है हमको, ए आई ए यू जी नहीं, हमारा I C R C V E T U G लिखना था, इन लोग ने पुराना वाला नेम लिख लिया है, ठीक है, कोई बात नहीं। तो आगे हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर लिखा है कि काउंसलिंग क्या होगी, फोर राउंड की होगी, ठीक है, फोर राउंड की, और मॉपअप राउंड एक एक्स्ट्रा होगा, मतलब टोटल फाइव राउंड्स में काउंसलिंग होगी। और अपग्रेडेशन जो है, अपग्रेडेशन सिर्फ वन टू थ्री राउंड में ही आपको अपग्रेडेशन के अलाउंस रहेगी, ठीक है। बाकी फोर्थ और मॉपअप।
में कोई अपग्रेडेशन नहीं होगा, जो आपको अलॉटमेंट मिल गया है वही आपका अलॉटमेंट फाइनल होगा, ठीक है। इसको भी देखेंगे। फिर अगर आईसीआर अपने को यहाँ, यहाँ पर चीज़ बहुत अच्छे से क्लियर करता है कि आईसीआर कभी कॉलेज अलॉट नहीं करता, ये हमेशा यूनिवर्सिटी अलॉट करता है स्टूडेंट्स को, ठीक है। तो उसकी यूनिवर्सिटी के अंदर, यूनिवर्सिटी के अंदर जो कॉलेज है वो अब अलग-अलग जगह के हो सकता है, उन लोग की अलग-अलग क्राइटेरिया हो सकता है। जैसे कि मैं जिस यूनिवर्सिटी में पढ़ता हूँ, हमारे, हमारे कोर्स में दो कॉलेजेस है, तो उनके हिसाब से उन लोग अलॉटमेंट करते हैं। दोनों कॉलेजेस यूनिवर्सिटी से 500 किलोमीटर प्लस दूर है, वो भी एक दूसरे से 200 प्लस किलोमीटर दूर है, अलग-अलग लोकेशन पे है। वैसे ही आपको अगर बहुत सारे कॉलेजेस हुए, बहुत ज़्यादा डिमांडेड कॉलेजेस हुए, तो आपको भी अलग-अलग जगह पे जाना पड़ सकता है, क्योंकि वो मेरिट बेसिस पे होता है हर एक चीज़, ठीक है। फिर आईसीआर यूनिवर्सिटी जो है, आईसीआर जो है उसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पूरा इंफॉर्मेशन बुलेटिन में दिया है, तो आपको अगर इंफॉर्मेशन बुलेटिन नहीं मिल रहा है तो मैं शायद तक उसको, शायद नहीं, मैं उसको उसमें, उसमें डाल दूंगा, क्या बोलते हैं हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसको अपलोड कर दूंगा, ठीक है। फिर उसको अपने को rank card वगैरह हर एक चीज़ों को रखना है। यहाँ पर एलिजिबिलिटी के बारे में बात की है फोर्थ और फिफ्थ पॉइंट पे। फिर सिक्स पॉइंट में हम लोग देखते हैं कि आईसीआर में क्या रहता है। कई कई यूनिवर्सिटी ने इसमें क्या क्लैरिफाई किया है कि अगर आपने किसी ओपन स्कूल से किया है कंप्लीट, ओपन बोर्ड से पढ़ रहे हो, ये सब चीज़ें उन्होंने मेंशन किया है कि अगर वो उस बोर्ड को रिकॉग्नाइज नहीं करता है तो आईसीआर उसके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा, क्योंकि बोर्ड आपने सेलेक्ट जो किया है, मान लो कई कई बोर्ड रहते हैं बहुत ज़्यादा, मतलब जो वो अलग पैटर्न पे चलने वाले, उसके बारे में ये सिक्स पॉइंट में डिस्कस किया उन्होंने, ये सिक्स पॉइंट में। फिर सेवन पॉइंट में उम, उम, कोई भी स्टेट में ना आईसीआर सीट जो रहेंगी वो 40% से ज़्यादा नहीं होगी, मैक्सिमम 40%। जैसे कि मैं अपनी यूनिवर्सिटी की बात करूँ तो अभी इस साल से 20% सीट्स को इन्होंने रिजर्व किया, पिछले साल किया था लेकिन इस साल से इन लोगों ने 13 सीट टोटल रिजर्व की है, मतलब out of, out of 64 seats इन लोगों ने 13 सीट्स रिजर्व किए, ठीक है। फिर कैंडिडेट्स जो कि Registration के लिए एलिजिबल है वो सब आईसीआर और ICAR admission dot in website को कंटिन्यूअसली विजिट करते रहे। फिर ये टेंथ वाला, टेंथ वाला पॉइंट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर जिसको भी कम्युनिटी साइंस प्रोग्राम में करना है तो वो क्या है, ये C C S H A U Hisar और P, P J T C U, Hyderabad और सेंट्रल Agricultural University इम्फाल में हमेशा सिर्फ फीमेल कैंडिडेट्स ही एलिजिबल है। मतलब आप Choice filling करोगे अगर आप फीमेल कैंडिडेट्स हो तो इन तीन यूनिवर्सिटीज़ के लिए अगर आपको कम्युनिटी, कम्युनिटी साइंस से पढ़ना है तो आप फीमेल कैंडिडेट होना आपका बहुत ज़रूरी है और कंपलसरी है।
ठीक है। और <clears throat> ये हो गया। अभी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो भी बनाऊंगा, ताकि मतलब जब टाइम आएगा तब बनाऊंगा। बाकी आप इस, इस पेज को ना अच्छे से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि हर बार जो बच्चे गलती करते हैं वो मॉपअप राउंड में ही करते हैं। और आपको क्या रहता है कि मान लो आपने, मैं यहाँ पर बोलता हूँ कि आपने दस चॉइसेस फिल की है, दस चॉइसेस फिल की है, तो आपको थर्ड नंबर की चॉइस अलॉट हुई है, ठीक है। तो आपको क्या रहना रहता है कि अपग्रेडेशन करना रहता है, अपग्रेडेशन करना रहता है, या आपको इसी में, इसी में आपको अलॉटमेंट लेना रहता है, ठीक है। मान लो अगर आप ये फर्स्ट राउंड का सिचुएशन है तो अपग्रेडेशन अगर आपने किया तो सेकेंड राउंड में मान लो आपको लग गई सेकेंड नंबर का चॉइस लग गई, सेकेंड चॉइस लग गई, फिर थर्ड राउंड में फिर आपने अपग्रेडेशन किया, फिर थर्ड राउंड में आपको फर्स्ट नंबर की लग गई, तो इसके बाद आपको एडमिशन लेना ही पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि थर्ड राउंड के बाद फोर्थ राउंड में आपको अपग्रेडेशन का ऑप्शन नहीं मिलेगा, ठीक है। और आपको एक, एक और ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैं आपको इसको जूम करके दिखाता हूँ। The option for withdrawal cancellation of seat through applicant login will not be available to the candidates in this round. मतलब मॉपअप राउंड जो फिफ्थ राउंड है ना, उसमें अगर आप दस हजार रुपये भरोगे, अगर आपने एडमिशन लिया और एडमिशन लेने के बाद कैंसिल कर दिया, तो उसके बाद आपको यहाँ पर टेन थाउजेंड रुपीज आपको रिटर्न नहीं होंगे, ठीक है। और इसमें जीरो और नेगेटिव मार्क्स वाले कैंडिडेट्स को अलाउ नहीं करेंगे मॉपअप राउंड में। फिर जिन्होंने पहले से ही कोई ICAR यूनिवर्सिटी से काउंसलिंग से आपको एडमिशन मिल चुका है, सीट अलॉटमेंट हो चुका है, लेकिन आपने राउंड में मतलब उसको वो कर दिया, विड्रॉ कर लिया या कैंसिल कर दिया, एडमिशन नहीं लिया है, तो उसमें भी आप काउंसलिंग में पार्ट नहीं कर सकते। सिर्फ आप पिछले एक से चार राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हो। अगर कोई कैंडिडेट रजिस्टर नहीं कर पाता है फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग के लिए और आपको मॉपअप राउंड में करना है, तो आपको फाइव हंड्रेड रुपीज फी पे करके आप उस राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हो। फिर उसके बाद सिक्स पॉइंट क्या बोलता है कि कैंडिडेट्स जो कि पहले राउंड के लिए रजिस्टर हो गए हैं, उन्होंने फीस भी Registration फी किए थे लेकिन Choice filling नहीं की थी, वो भी एलिजिबल है। इसमें क्या था, जिसने Registration फी पे नहीं की थी और इसमें पे की है जिसने, ठीक है, मतलब आपको पाँच सौ रुपये मोटा मोटी भरने हैं हर जगह पे, ये आपको फिक्स समझना है, ठीक है। और मॉपअप में आप डायरेक्टली भी ले सकते हैं अगर यहाँ पर Choice filling वगैरह नहीं कर रहे हो तो। और जिन्होंने फर्स्ट राउंड काउंसलिंग के लिए रजिस्टर किया है, चॉइसेस किए हैं।
तो उनको उनको भी मतलब उन्होंने Registration फी करने के बाद कोई डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड नहीं किए थे, जिसके कारण आपको डॉक्यूमेंट मतलब सीट अलॉटमेंट हो गई है, लेकिन डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन नहीं हो पाया था, वो भी इसमें रजिस्टर करने के लिए एप्लीकेबल है। इस पॉइंट को मैं आपको एक सेपरेट वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। इससे यहाँ पर चीज़ें बताई गई हैं। फिर उसके बाद हम लोग देखते हैं क्वालिफाइंग बोर्ड एग्जामिनेशन, ऐसा कुछ अभी इम्पोर्टेंट तो नहीं है ये। फिर इसके बाद हम लोग देखते हैं इन रैगिंग के ऊपर दिया हुआ है, एंटी रैगिंग कम्युनिटी के ऊपर दिया हुआ है। फिर इसके बाद हमारे ICAR Counseling सिस्टम कहाँ कहाँ से इन समरी दिया हुआ है यहाँ पर। फिर यूनिवर्सिटी वाइज सीट्स जो कि मतलब, और फिर अंडरटेकिंग, फिर ये हमारे admission through online counselling mode, ये सेम ऊपर की चीज़ें उन्होंने फिर से डिटेल में एक्सप्लेन की है। चाहे तो आपको ये मेथड ऑफ सिलेक्शन भी बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ेगा, और ये सबसे इम्पोर्टेंट है, इसको मैं आपको एक सेपरेट वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि आपको डॉक्यूमेंट्स डॉक्यूमेंट्स एडमिशन के वक्त कौन कौन से, ठीक है, जब आप अपलोड करने के वक्त में क्या क्या लगेंगे, फिर physical reporting to the allotted agriculture university after counselling, ठीक है, जब यहाँ पर आप ऑफलाइन करोगे तो इन तेरह डॉक्यूमेंट्स में से कौन कौन से डॉक्यूमेंट नहीं लगते, कौन कौन से लगते हैं, ये सब चीज़ अपने को देखना पड़ेगा, ठीक है। तो इसके बाद हम लोग देखते हैं ऑनलाइन काउंसलिंग के थ्रू एडमिशन कैसा होगा, registration in counselling portal, choice filling, choice filling फिर हम लोग कैसे कर सकते हैं, ये सब चीज़ें भी देखनी है हमको। फिर online verification of document, seat acceptance fee ten thousand rupees है, इसके बारे में भी हम लोग देखेंगे। फिर प्रोविजनल एडमिशन लेटर, फिर अपग्रेडेशन, अपग्रेडेशन में आपको Choice filling के वीडियो के बाद में बताऊंगा, ठीक है, ये हो गया। फिर उसके बाद आते हैं हम लोग फिजिकल रिपोर्टिंग, यहाँ पर क्लियर क्लियर लिखा हो कि एडजस्टमेंट सीट एक्सेप्टेंस फी के साथ में करना है। मैंने पहले बोला था जो भी आपकी टोटल फीस रहेगी उसमें से टेन थाउजेंड माइनस हो जाएंगे। अब यहाँ पर subject wise number of seats, unreserved, scheduled caste, scheduled tribes, OBC, EWS, PWDs और फिजिकली चैलेंज स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है, तो अंडर प्रिविलेज स्टूडेंट्स भी बोलते हैं उनको। तो यहाँ पर हर एक सीट्स का डिस्ट्रीब्यूशन बताया गया है और हंड्रेड परसेंट ये है कि आपने सीट्स बढ़े हुए हैं इस बार, ठीक है। तो ये रहा, ये देखो इस बार मेरे ख्याल से जो सीट्स ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर रही है वो कौन सी है, आई ए आर आई की seats, Indian agriculture research institute की। ये रहा आई ए आर आई के अलग अलग कैंपसेस के अलग अलग सीट्स है, ठीक है। फिर हम लोग आगे देखते हैं बीटेक बायोटेक में भी देख सकते हो, ये देखो आई ए आर आई की सीट्स जुड़ी हुई है। फिर by I A R I, I A R I Ranchi, मतलब अलग अलग कैंपसेस में इन लोगों की अलग अलग सीट्स आई है। फिर Dairy Technology में भी देख सकते हो कि एन डी आर आई करनाल का भी सीट डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पर दिया हुआ है। फिर उसके बाद और एक एक्स्ट्रा बोले तो मेरे ख्याल से कोई अभी ऐड भी नहीं हुआ है एसएमसी आनंद, जो कि एसएमसी आनंद का अभी आया है कि नहीं अभी देखना पड़ेगा, कामधेनु यूनिवर्सिटी के अंदर आता है या वो आनंद Agriculture University के अंदर आता है, ये भी हमको कंफर्म करना पड़ेगा, ठीक है। फिर फूड टेक के भी सीट्स देख सकते हो यहाँ पर, मतलब टोटल सीट सीट मैट्रिक्स के ऊपर भी हम लोग एक डिस्कशन करेंगे। मेरे ख्याल से Choice filling के इस वीडियो में ही मैं आपको बताऊंगा कि सीट मैट्रिक्स और Choice filling हमको कैसे करनी है। तो टोटल बीटेक, बीटेक में बोले तो 2756 सीट्स है टोटल। ये देखिए हमारे ये, हम्म, ये कौन से कोर्स के लिए सीट्स है, एक शायद तक मेरे लिए बीएससी ऑनर्स Agriculture के लिए है। फिर उसके बाद other than that courses total seats कितनी है इस बार, टोटल सीट्स है 5095, 5095 सीट्स पे इस बार काउंसलिंग होने वाली है। तो आप देख सकते हो कि कैसे होगा, मतलब काउंसलिंग आपको ये होगी। और ये पूरे यूनिवर्सिटी की एक्रेडिटेड यूनिवर्सिटी है, तो इसमें मेरे ख्याल से आनंद Agriculture University है, लेकिन उसमें बीटेक Dairy Technology के लिए अभी एक्रेडिटेशन नहीं है उस कॉलेज को। देखते हैं, मिल जाएगा अगली बार, इस बार तो मिला नहीं है जैसा कि आप देख सकते हो। और हो गया अभी ये पूरा कंप्लीट है हमारा। और हम लोग फिर अगले वीडियो में मैं आपको Choice filling करके दिखाऊंगा, आपको कैसे चॉइसेस ऐड करने हैं, कैसे कैसे आपको उसको, अम, चॉइसेस को अरेंज करने, कैसे कैसे यूनिवर्सिटीज़ को आपको देखना है, कौन सी अच्छी कौन सी नहीं, उनको हमको ये भी बताना है कि कौन सा कॉलेज आपको एक तरह से पास में रहेगा, ये सब चीज़ें भी देखेंगे। अगर पॉसिबल हुआ तो मैं हर एक, हर एक यूनिवर्सिटी के अंदर जो कंस्टिट्यूएंट कॉलेज है जहाँ पर कितनी आईसर की सीट है, ये भी आपको देने का, अ, ट्राई करूँगा। So thank you so much for watching. Subscribe कीजिएगा चैनल को, वीडियो को लाइक कीजिएगा और बने रहिएगा इस चैनल पे। Thank you so much for watching.